Hello guys, stock market की बुक समरीज के एक और नए चैप्टर में आपका स्वागत है। दोस्तों, how to make money in intraday trading जो कि बुक है अश्वनी गुजराल की। आज बारी है चैप्टर नंबर फाइव की, बट हम चैप्टर नंबर फाइव को स्किप कर रहे हैं और हम आज पढ़ेंगे चैप्टर नंबर सिक्स को। तो चैप्टर नंबर फाइव को हम इसलिए स्किप कर रहे हैं क्योंकि उसमें थोड़ा पीवट्स पॉइंट का एक एडवांस्ड लेवल दे रखा है जो कि हमारे जो ब्रोकर्स के प्लेटफॉर्म है चार्टिंग में अवेलेबल नहीं है। मतलब वो एम, एम टी जो मेटा ट्रेडर हैं और ये हमारा निंजा ट्रेडर है, ये इनमें ही अवेलेबल है, तो जो कि हम रिटेल ट्रेडर्स की पहुंच के बाहर है। बट आप टेंशन मत लीजिए, उसको मैं लास्ट में कवर करूंगा। दोस्तों, कुछ दिनों से हमारी जो बुक सीरीज़ की वीडियो आ नहीं पा रही थी, उसके रीज़न ये था कि यूट्यूब ने हम पर रेस्ट्रिक्शन लगा दिया था कि हम ऐसे किसी की बुक को समराइज़ नहीं कर सकते। बट यार आपको भी पता है कि किसी की, किसी भी बुक को समराइज़ करना वो भी पूरा हिंदी में काफ़ी थोड़ा मेहनत भरा काम है, बट उनको कौन समझाए। तो उसका हमने क्या तोड़ निकाल लिया, इलाज निकाल लिया। हमने अपनी बुक समरीज़ का जो पैटर्न है और जो फॉर्मेट है वो बिल्कुल चेंज कर दिया है। तो जो हमारा आज से हम बुक समरीज करेंगे, बट जो हमारा पैटर्न होगा वो थोड़ा डिफरेंट होगा। तो आप इस चीज़ से निश्चिंत रहें कि आपसे कुछ चीज़ मिस हो जाएगी। तो देखो, आज चैप्टर नंबर सिक्स <coughs> जिसका टॉपिक है ट्रेडिंग ट्रेंडिंग मार्केट। जो हमारे ट्रेंडिंग मार्केट होते हैं उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं, सिंपल। अब ट्रेंडिंग मार्केट से मतलब क्या है, देखो या तो हमारा बुलिश मार्केट चल रहा हो या हमारा बियरिश मार्केट चल रहा हो, पर वो शर्त ये है कि वो ट्रेंड में होना चाहिए, ट्रेंडिंग मार्केट होना चाहिए। तो उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं दोस्तों। तो इसमें इस चैप्टर में हम बात करेंगे ट्रेड सेटअप की, कि जो हम ट्रेंडिंग मार्केट में जो हम अपना ट्रेडिंग करेंगे उसको हम किस हिसाब से अपने उसको सेटअप में बनाएंगे। तो देखो, हम जो काम करेंगे वो करेंगे पिवट लेवल के बेस पे, मूविंग एवरेज के बेस पे और कैंडल स्टिक पैटर्न के हिसाब से हम जो ट्रेंडिंग मार्केट है उसमें हमको कैसे ट्रेड करना वो हम इस चैप्टर में जानेंगे। देखो, पहले ही हमने बता दिया है दोस्तों कि हम जो यूज़ करते हैं वो टू ट्वेंटी मूविंग एवरेज, फिफ्टी की मूविंग एवरेज और टू हंड्रेड की मूविंग एवरेज की लाइंस को हम यूज़ करते हैं, और जो ट्वेंटी की मूविंग एवरेज है हम उसको as a main moving average line use करते हैं दोस्तों। दोस्तों हमारे ऑथर साहब ने हमको बताया कि जब भी आपका कोई ट्रेंडिंग मार्केट चल रहा होता है, चाहे वो बुलिश मार्केट हो या बीरिश मार्केट हो, तो उसमें हमको ट्रेड क्या लेनी है। तो जो हमको पहली बार में इन्होंने डिस्क्राइब किया है कि हम हमारी जो मेन मूविंग एवरेज की लाइन होती है वो होती है ट्वेंटी मूविंग एवरेज। तो ट्रेड लेने का यही सिनारियो है कि जब भी हम अपनी बाइंग अपॉर्चुनिटीज तब ढूंढेंगे जब मार्केट हमारा क्या है कि बुलिश ट्रेंड चल रहा है और मार्केट हमारा नीचे से होके रिकवर करके ट्वेंटी की मूविंग एवरेज की लाइन के ऊपर क्लोज देता है, तब हम अपनी बाइंग अपॉर्चुनिटीज ढूंढेंगे दोस्तों।
दोस्तों मान लो कि देखो ये हमारा market है, हम मैं आपको एक ऐसे एक सिनारियो बताता हूँ, ठीक है ना। देखो market हमारा क्या है, ये हमारा अप ट्रेंड में market चल रहा है दोस्तों। अब ये क्या है, हमारी एक लाइन मैं बना देता हूँ मूविंग एवरेज की लाइन, ठीक है। तो जैसे मान लो ये हमारी जो दूसरी वाली लाइन बना रहा हूँ, ये हमारी मूविंग एवरेज की लाइन है, ठीक है। तो अब क्या होता है, मान लो market जो अब क्या होता है कि इस वाले market हमारा जो मूविंग एवरेज की लाइन है नीचे से ऊपर क्लोज देती है हमारी market के, ठीक है। जब ऐसा क्लोज देती है और जब हमारा जो market है वो मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज देता है और थोड़ी देर क्या होता है, सस्टेन होता है, मान लो थोड़ी देर market क्या हो जाता है, सस्टेन हो जाता है। जब सस्टेन हो जाता है तब हमको क्या बाइंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है दोस्तों। तो यही इन्होंने बताने की कोशिश की है। फिर आगे बढ़ते हैं, फिर ये बोलते हैं कि जब market डाउन ट्रेंड में रहता है तो टिपिकली ये बार बार ऑब्जर्व किया जाता है दोस्तों कि जो हमारा जो market है, जो हमारा चार्ट है वो 20 मूविंग एवरेज की लाइन को बहुत ज़्यादा रेसिस्टेंस देता है। मतलब market बार बार मतलब एक पुल बैक देगा और, और 20 की जो मूविंग एवरेज है उसको टच करेगा, फिर नीचे चले जाएगा। ये बार बार देखा जाता है। तो ये इस चीज़ से हमको क्या आ, मतलब सीख मिलती है, ये आप सोचिए कि market हमारा डाउन ट्रेंड में, तो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों मैंने आपको समझाने के लिए एक ऐसा ही बहुत ड्राइंग मेरी बहुत बेकार है, तो आप समझने की कोशिश करना ऑथर साहब हमारे क्या कहना चाह रहे हैं। दोस्तों ऑथर साहब हमारे कहना चाह रहे हैं कि जब भी market हमारा मान लो डाउन ट्रेंड में होता है तो देखो इस टाइप की कुछ शेप बनती है। मान लो हमारी कैंडल्स नीचे ही बनती चली जा रही हैं और जो रेड कलर की लाइन है ये हमारी ट्वेंटी मूविंग एवरेज की लाइन को डोनेट कर रहा है। तो हमारी ऐसे में क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए कि market मोस्ट प्रोबेबली क्या होता है, गिरता है फिर उठता है फिर गिरता है फिर उठता है। तो जब क्या होता है, जब भी हमारा market ट्वेंटी की जो हमारी मूविंग एवरेज की लाइन है उसको क्या रेसिस्टेंस करेगा, तब हमारी एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी बनेगी और आप स्टॉप लॉस इस मूविंग एवरेज के ऊपर कहीं भी लगा सकते हैं। तो मतलब आपको क्या तब तक वेट करना है दोस्तों जब तक आपका market, जो हमारा market है वो ट्वेंटी की मूविंग एवरेज की जो लाइन है उसके पास नहीं आ जाता। देखो अगर यहाँ पे ट्रेड लेंगे तो फिर market धड़ाम से नीचे गिरेगा दोस्तों। तो यही इन्होंने बताने की कोशिश की है। दोस्तों नेक्स्ट पैराग्राफ में हमारे ऑथर साहब हमको बताना चाह रहे हैं कि मान लो क्या market हमारा अप ट्रेंड में, देखो ये हमारी निशानी होती है कि market एक हमारा अप ट्रेंड में जा रहा है, ठीक है। अब market हमारा अप ट्रेंड में जा रहा है, देखो मैं और आपके लिए बता दूं, जो हमारी रेड कलर की लाइन जो मैंने ड्रॉ करी है, मान लेते हैं ये हमारी ट्वेंटी की है और ये इसको मान लेते हैं मैं हंड्रेड की, हम मान लेते हैं ग्रीन वाली को। तो इन्होंने ये बताने की कोशिश की जब भी market एक ट्रेंडिंग है और हम मान लेते हैं कि भाई ये market हमारा क्या है, ट्रेंडिंग market है, तो मोस्ट प्रोबेबली क्या, क्या होगा, क्या हो सकता है, जब भी हमारा market मतलब ऊपर की तरफ जाएगा तो हल्का सा रिट्रेस करेगा। मैंने पहले ही बताया आपको ट्वेंटी की मूविंग एवरेज की लाइन को रेस्पेक्ट करेगा <coughs> तो वहां पे आपको एक बाइंग का सिनारियो देखना चाहिए, आपको स्टॉप लॉस ट्वेंटी मूविंग एवरेज के नीचे लेना चाहिए। बट ये बोल देंगे बहुत अगर देखो एक हल्का सा रिट्रेसमेंट कोई भी अप ट्रेंड होगा तो एक हल्का सा रिट्रेसमेंट हमेशा आता है, तो ठीक है रिट्रेसमेंट आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। मान लो अगर थोड़ा रिट्रैक्शन थोड़ा ज़्यादा होगा तो क्या होगा कि market फिर क्या करेगा, ट्वेंटी की मूविंग एवरेज को ना रेस्पेक्ट करके फिफ्टी या हंड्रेड की जो भी नेक्स्ट हमारी मूविंग एवरेज होगी उसको सपोर्ट देगा दोस्तों। तो हमको क्या करना है, हमको थोड़ा वेट करना है कि market ट्वेंटी की मूविंग एवरेज के नीचे क्या है, क्लोज दे रहा है या नहीं दे रहा, ये हमको देखना है दोस्तों। अगर जैसे यहाँ पे हमने देखा तो हमको यहाँ पे एक बाइंग की ट्रेड मिल सकती है दोस्तों। अगर देखो फिर हमने आगे वेट किया, देखो इस वाली के हम भाई हम, हम बिल्कुल डिसिप्लिन ट्रेडर हैं, हमको क्या जब भी market यहाँ पे ट्रेड करेगा तब भी हम ट्रेड लेंगे। तो हमने देखा कि market इसके नीचे क्रॉस हो चुका है, तो फिर हमको क्या इस वाला जो नई हमारी मूविंग एवरेज है उसको देखना, अगर वहाँ पे सपोर्ट करता तो फिर हमको यहाँ पे बाइंग की ट्रेड लेनी है दोस्तों। दोस्तों फिर हमारे ऑथर साहब हमको बताते हैं कि जो हमारा मूविंग एवरेज होता है और पिवट पॉइंट होता है, जो हम फ्लोर पिवट पॉइंट बोलते हैं, जिसमें एक सेंटर पॉइंट होता है और ऊपर तीन रेसिस्टेंस नीचे तीन सपोर्ट होते हैं। अगर हम उसको प्लॉट करेंगे अपने डेली intraday चार्ट पर, मतलब जो भी आप फाइव मिनट फिफ्टीन मिनट्स लगाते हो, तो वो आपको एक बहुत क्लियर आइडिया देगा market में कि आपको किस तरह किस तरफ ट्रेड करनी है। विद इन हमको क्या मूविंग एवरेज और पिवट्स पॉइंट्स का क्या कंबाइन करना है दोस्तों। तो देखो मैंने पहले ही बताया था आपको कि पिवट्स पॉइंट क्या है दोस्तों। कि देखो पिवट्स पॉइंट का सीधा सीधा बेसिक फॉर्मूला है कि वो पिवट्स पॉइंट काम करते हैं पिछले दिन का। अब पिछले दिन market ने कितना हाई बनाया, कितना लो बनाया, कहाँ पे क्लोज दिया, उसके हिसाब से नेक्स्ट डे के पिवट्स पॉइंट प्लॉट किए जाते हैं दोस्तों। तो आपको यही देखना है कि जो हमारे नेक्स्ट डे के आज की जो पिवट्स पॉइंट है वो क्या करें, market कहाँ पे ओपन हुआ है और मूविंग एवरेज अभी मैंने बताया कि किस दिशा में बढ़ रहा है दोस्तों। फिर बोलते हैं कि जब ये बोलते हैं कि जब सही टाइम आता है तो कैंडल स्टिक जो होती है हमारी आपको दिखाने लग जाएगी कि market में क्या होने वाला है दोस्तों। इन्होंने पहले जब अगर आपने हमारे पहले चैप्टर देखे होंगे तो उन्होंने बताया था कि जब market छोटी छोटी कैंडल्स बनती हैं, जब market रेंज बाउंड होता है और जब market रेंज तोड़ता और, और एक्सपेंशन फेज में आता है तो बड़ी बड़ी कैंडल बनती है दोस्तों। तो मैं आपको एक हल्का सा एग्जांपल और दिखाता हूँ ड्राइंग के हिसाब माध्यम से। दोस्तों देखो आपको स्क्रीन पर एक बेकार सी ड्राइंग दिख रही होगी। देखो नेक्स्ट पैरा में हमारे ऑथर साहब हमको क्या बताने वाले हैं कि जब भी, भी market क्या है, एक हमारा मान लो अप ट्रेंड में मान लेते हैं, ये जो हमारा जो हमने जो ड्राइंग बनाई है अप ट्रेंड की बनाई है, तो market क्या होता है कि हमारा जो भी हमारा सपोर्ट है, मान लो अप ट्रेंड में सपोर्ट है या मूविंग एवरेज का या कोई हमारी ट्रेंड लाइन है, उसके पास जब आएगा तो वो आपको बिहेवियर दिखाएगा सपोर्ट लेने का। अब वो बिहेवियर कैसे दिखाएगा वो मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, ठीक है ना। तो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। देखो market हमारा अप गया फिर डाउन हुआ आया, ठीक है। तो इसने क्या पहली बार में यहाँ से एक बार ब्रेक दे दिया। उसके बाद यहाँ पे देखो जब भी हमारा market अपनी सपोर्ट के पास आएगा, जैसे ये आपको तीन कैंडल बनती हुई नजर आ रही होंगी दोस्तों, ठीक है ना। इन तीन, तीन कैंडलों को आप देखिए, यूजुअली ये क्या होंगी, अपने साइज से छोटी होंगी, एक दो तीन, ये तीन कैंडल अपने साइज से छोटी हैं। तो आपको मैं ये हिंट क्या है कि हिंट ये है आपके लिए कि जब भी आपको कुछ ऐसा दिखे कि भाई के छोटी छोटी कैंडल्स बन रही हैं नियर सपोर्ट, सपोर्ट के पास क्या है छोटी छोटी कैंडल्स बनने लग गई, तो इसका तात्पर्य ये है कि वहाँ से market पक्का सपोर्ट लेने वाला है दोस्तों। तो अगर आप जब भी फ्यूचर में ट्रेड करेंगे तो आप देखना कि जब भी आपका आ, market अपनी सपोर्ट के पास आएगा तो वहाँ पे क्या है छोटी छोटी कैंडल्स बनने लग जाएंगी, और जब उसको वहाँ से ब्रेक डाउन दे, ब्रेकआउट देना होगा तो एक बड़ी कैंडल के साथ वो ब्रेकआउट देगा दोस्तों। तो यही इन्होंने बताने की कोशिश की है दोस्तों।
दोस्तों अब हम बात करने वाले हैं four entry tactics for trending market. मतलब आपको अब ये चार तरीके बताएँगे कि अगर आप ट्रेंडिंग मार्केट फ़ेज़ में हैं और आपको कहाँ पे एंट्री लेनी है। देखो स्टॉक मार्केट में एक जो एंट्री होती है, जो एंट्री होती है ना, सब कुछ उसी पे डिपेंड होता है। आपकी साइकोलॉजी, आपका कितना आपने एनालिसिस किया, वो अगर आपको कितना भी आपने अच्छा एनालिसिस किया हो भाई, अगर आप मान लो एक अच्छी एंट्री नहीं ले पाते हैं दोस्तों तो उसका कुछ फ़ायदा नहीं है, उससे फिर आपका रिस्क रिवार्ड बिगड़ जाएगा। तो अभी हम तो चार टैक्टिस हमको बताएँगे ट्रेंडिंग मार्केट में कि जिनके हिसाब से आप एंट्री लोगे, ठीक है ना। तो एक परफेक्ट एंट्री के सिनारियो आपको बताने वाले हैं। तो पहली जो एंट्री हमारी है, entry on trend resumption after a correction up to a support और रेजिस्टेंस। इसका मतलब यह है कि पहली बात, पहली बात हमको एंट्री तब लेनी है दोस्तों जब हमारा जो मार्केट है वो एक अप ट्रेंड के बाद एक अच्छे करेक्शन हो उसमें और वो अपने सपोर्ट और रेसिस्टेंस के पास तक आए दोस्तों। चलो दोस्तों इसको हम एक और <coughs> फिगर के हिसाब से समझते हैं कि हमारी पहली एंट्री ट्रेंडिंग मार्केट में कैसी होनी चाहिए। तो इन्हें, इन्होंने हमको दो फिगर यहाँ पे दिए हुए हैं दोस्तों, तो हम इसके हिसाब से बताएँगे। एक आपको बता रहा, ये वाला जो फिगर है हमको बता रहा है कि जब मार्केट डाउन ट्रेंड हो तब आपको कहाँ पे एंट्री लेनी है। और दोस्तों जब मार्केट मतलब सॉरी जब मार्केट में एक हल्का करेक्शन हो रहा हो, अप ट्रेंड में हो मार्केट और हल्का सा करेक्शन हो रहा, तब आपको एंट्री कहाँ लेनी है बाइंग की। और इस वाले फिगर में आपको जब मार्केट आपका क्या होता है कि डाउन मतलब डाउन ट्रेंड हो और एक उसमें रिट्रेसमेंट आए, तब आपको शॉर्टिंग की पोजीशन कहाँ लेनी है दोस्तों। तो पहले हम अपनी बाइंग की पोजीशन को थोड़ा देख लेते हैं दोस्तों। तो हम थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए दोस्तों। तो दोस्तों बिल्कुल आपको देखो यहाँ पे दिख रहा है कि मार्केट हमारा यहाँ पे एक गिरावट आई, ये ये क्या शो कर रहा है कि ये मार्केट हमारा अप ट्रेंड में है और एक इसमें हल्का सा करेक्शन हुआ। तो देखो यहाँ पे दिखा रहा है twenty moving average rising support, तो ये हमारा जो ये वाली लाइन है ये हमारी ट्वेंटी की मूविंग एवरेज है। तो वहाँ पे आपको दिखाना चाह रहे हैं यहाँ पे कि देखो यहाँ पे छोटी कैंडल बनी, छोटी कैंडल बनी, उसके बाद एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ। तो यही बताते हैं कि जब मार्केट सपोर्ट के पास आ जाता है तब अगर वहाँ पे छोटी छोटी कैंडल्स बनने लग जाए तो मानो कि वहाँ पे सपोर्ट ले रहा है और वहाँ पे एक बड़ी कैंडल के साथ आपको एंट्री लेनी है। तो देखो यहाँ पे दे रहा है इनिशियल एस एल, एस एल कहाँ पे लेना, आपको इस ग्रीन कैंडल के नीचे यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस लगाना है दोस्तों। और एंट्री आप जैसे ही मार्केट इसके आधे के ऊपर पहुँचे या बिल्कुल हाई के ऊपर भी आप एंट्री ले सकते हैं दोस्तों। तो ये इन्होंने बताया हमको जब मार्केट हमारा अप ट्रेंड में है और एक हल्का सा रिट्रेसमेंट आए तो ये हमारा ट्रेंडिंग मार्केट में एंट्री का पहला सिनारियो हम अभी तक कवर कर रहे हैं दोस्तों। वहीं अगर हमको एक शॉर्टिंग की पोजीशन लेनी है दोस्तों तो अब हम कैसे हमको हम लेंगे वो हमें आपको बताता हूँ दोस्तों। तो ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो मार्केट है एक ये एक डाउन ट्रेंड में है और उसमें एक हल्का सा रिट्रेसमेंट में एक पुल बैक आया। तो देखो यहाँ पे हमारी एक ट्वेंटी की मूविंग एवरेज यहाँ पे लगाई है। यहाँ पे देखो यहाँ पे इसने यहाँ पहली में सपोर्ट लिया और दूसरी बार में ही ये हमारी जो कैंडल है वो गिर गई। तो हमारी एंट्री कहाँ होगी, हमारी एंट्री जैसे ही हमारा ये वाली जो बड़ी कैंडल है इसके नीचे क्लोज देगा तब यहाँ पे कहीं हमारी एंट्री हो जाएगी। एस एल हमारा इसके जो हमारी मूविंग एवरेज है उसके ऊपर एस एल हो जाएगा और फिर हमको यहाँ ये <coughs> ये हमारी करेक्ट एंट्री सिनारियो के पार्ट्स हैं दोस्तों। तो चलो अभी हम आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो में।
दोस्तों जो हमारी जो एंट्री टैक्टिक्स पे हम जो बात कर रहे थे तो उसको हम अभी एक चार्ट के मदद से समझेंगे कि एक परफेक्ट एंट्री ट्रेंडिंग मार्केट में कैसी होती है। तो उसी का एग्जांपल इन्होंने एक और दे रखा है। देखो ये हमारा जो है गोदरेज प्रॉपर्टी का चार्ट है। तो इसमें क्या हम इन्होंने जो है हम ना जो पिवट्स पॉइंट्स लिए हुए हैं और ये हमारा ट्वेंटी का मूविंग एवरेज लगाया हुआ है। तो हमने अभी तक क्या आपको पढ़ाया कि एक परफेक्ट एंट्री वो होती है जब मार्केट रिट्रेस करके अपने सपोर्ट के पास आ जाए। अब चाहे सपोर्ट वो क्यों ना पिवोट्स पॉइंट का हो या मूविंग एवरेज का हो या कोई आपकी ट्रेंड लाइन का क्यों ना हो दोस्तों। तो अब मैं आपको बताता हूँ, थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आए दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों आपको दिख रहा होगा यहाँ पे हमारा ये हमारा पूरा मार्केट, ये जो वाली लाइन है ये हमारी क्या है, पिवोट्स पॉइंट की लाइन है, ठीक है। पहला आर वन की हमारी यहाँ पे सपोर्ट है, ठीक है, और हमारा मूविंग एवरेज का भी सपोर्ट साथ में चल रहा है। तो हमारे ऑथर साहब ने क्या दिखाना का, देखो यहाँ पे एक उछाला, उसके बाद एक दो कैंडल में पुल बैक आया, फिर देखो काफ़ी टाइम तक मार्केट इस हमारे इस पोर्शन को जो हमारा सपोर्ट एरिया है, मतलब हमारा मूविंग एवरेज का और, और पिवोट का, इसी के आसपास छोटी छोटी कैंडल्स में ट्रेड करता रहा। तो इसका मुद्दा ये है कि हमने पहले बताया कि छोटी छोटी कैंडल्स बनने लग जाएंगी, उसके बाद आपको बड़ी कैंडल्स का वेट करना है, मतलब ब्रेकआउट का वेट करना है। तो आप ब्रेकआउट कहाँ, आप कहाँ पे ब्रेकआउट ले सकते हैं दोस्तों। तो आपको मैं बता दूं, देखो जैसे मार्केट अभी इन्होंने जो हमारी एंट्री बता रखी है वो are to के ऊपर बता रखी है, तो चाहे तो आप, क्योंकि are to के ऊपर इन्होंने एंट्री इसलिए बताई क्योंकि are to भी एक रेजिस्टेंस फेस होगा। जैसे ही मार्केट हमारा are to के ऊपर निकलता है, देखो इस वाली बड़ी कैंडल के साथ, तो आप यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं और अपना एस एल कहीं भी इस कैंडल के नीचे या इधर के आसपास भी लगा सकते हैं। तो यही इन्होंने बताने की कोशिश किया। देखो फिर उसके बाद एक ट्रेंड देखिए, तो ये आपकी एक परफेक्ट एंट्री हो जाती है, फिर आप उसमें रिस्क रिवार्ड भी बहुत बेहतर हो जाता है दोस्तों। दोस्तों एक और एग्जांपल देखते हैं। इस बार हमने एच सी एल टेक का चार्ट लिया और इसमें हम बताने की कोशिश करेंगे कि जब मार्केट एक ट्रेंड में रहता है तो वो कहाँ तक रिट्रेस होता है या पुल बैक होता है, जहाँ पे हमारी एक परफेक्ट एंट्री बन सके दोस्तों। तो आपको मैं पहले इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे दोस्तों, ठीक है, एक मिनट, ओके। तो दोस्तों अब जो ये हमारा एक जो हमारा H sorry H C L tech का चार्ट है, देखो ये जो हमारी ये वाली जो मूव लाइन है वो हमारी ट्वेंटी की मूविंग एवरेज लाइन है। ये हमारा पिवोट पॉइंट का एस वन सपोर्ट है, ये हमारा normal P one P sorry P C P R है, सेंट्रल पिवोट रेंज, ठीक है। अब क्या होता है दोस्तों, तो एक मार्केट यहाँ पे आया, फिर एक इसने एक पुल बैक दिया। अब हमारा जो हमारा अनुमान है कि भाई हमारा पुल बैक कहाँ तक होना चाहिए, हमारा पुल बैक हमारा पिवोट की रेंज तक होना चाहिए। तो हमको वेट करना है यहाँ तक के, और यहाँ पे नेगेटिव जो कैंडल्स बनने वाली हैं, बीरिश कैंडल बनने वाली है, उनका हमें वेट करना है। तो देखो मार्केट ऐसे आया, उसके बाद यहाँ पे इसने आ, थोड़ा रेसिस्टेंस लिया, फिर एक कैंडल दूसरी कैंडल, और जैसे ही हमारा मार्केट हमारी ट्वेंटी मूविंग एवरेज के नीचे क्लोज देता तभी हमको एंट्री ले देनी है, और हमारा एसएल होगा कहीं हमारा आसपास इसके पीवट पॉइंट के पास। तो देखो फिर हमारा प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, बार बार आप देख सकते हैं ट्वेंटी की मूविंग एवरेज के पास बार बार यहाँ पे मार्केट आ रहा, और फिर देखो पुल बैक का फिर एक और हमको एक और एंट्री मिल गई। तो ये सारे चार्ट्स हमको यही बताते हैं दोस्तों कि हमको वेट करके ट्रेड लेना है, कहने का मतलब ये है।
दोस्तों एंट्री टैक्टिक्स एक अच्छी एंट्री सेकंड पॉइंट पर हम आ चुके हैं, जिसमें हम बात करेंगे entry after a minor pullback midway in a strong trend. इसका मतलब क्या है दोस्तों कि हमको एंट्री कब लेनी है। मतलब पहले पॉइंट में हमने आपको बताया कि जो एंट्री होती है कि जब एक अच्छा रिट्रेसमेंट हो जाएगा सपोर्ट तक, तब हम <coughs> सॉरी तब हमको एक एंट्री लेनी है। मान लो क्या होता है, कभी-कभी क्या होता है कि एक अच्छा ट्रेंड चल रहा है और ज़रूरी नहीं है मार्केट आपका जो सपोर्ट है, जो ट्वेंटी मूविंग एवरेज है, सपोर्ट है, हमारा पिवट है, उस तक हमारा रिट्रेस हो और हल्का सा रिट्रेसमेंट दे और फिर दोबारा उसी दिशा में चल जाए, तो तब क्या करना है, तब आपको कैसे ट्रेड लेना है, इस वाले पॉइंट में हम जानेंगे दोस्तों। तो इन्होंने बताया, सीधा सीधा बताया दोस्तों कि जब अगर मार्केट क्या होता है, मान लो अप ट्रेंड में है और वो थोड़ा करेक्शन दिखाने लगता है, तो ज़रूरी नहीं है दोस्तों कि कि वो अपने सपोर्ट तक ही रिट्रेस करे। देखा होगा आपने कि ज़रूरी नहीं होता कि सपोर्ट तक रिट्रेस करे, शायद हल्का सा करेक्शन दिखाए और वो ऊपर की दिशा में चली जाए, मतलब बायर्स आ जाएं और जो सेलर्स को पीछे छोड़ दें। तो ऐसी एंट्री में हमको कब ट्रेड लेना है दोस्तों? तो सिंपल है कि अगर मान लो डाउन ट्रेंड चल रहा है और मान लो हमको शॉर्ट पोजीशन लेनी है और आप वेट कर रहे हो कि मार्केट हमारा रेसिस्टेंस तक आएगा, तो आपको कब ट्रेड लेनी है, ऐसे सिनारियो में आपको क्या करना है, जैसे मान लो आपका एक बुलिश कैंडल बनती है और नेक्स्ट कैंडल होती है वो आपकी बेयरिश कैंडल बनती है और बुलिश के के का जो लो है उसको तोड़ देती है, तभी आपको ट्रेड लेनी है और ऐसे ही आपको अप ट्रेंड में लेना है। तो मैं आपको अभी चार्ट के हिसाब से समझाने दूंगा तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा दोस्तों। दोस्तों आपको एक पिक्चर दिख रही होगी सामने। अब इसमें हम बताएंगे अगर मान लो रिट्रेसमेंट हो रहा है और वो अपने सपोर्ट तक नहीं होता, तो हमारा हम सेकंड केस पढ़ रहे हैं, तब हम आपको कैसे ट्रेड लेनी है। तो देखो आपको जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया कि जब अब, अब मान लो ये क्या होता है, यहाँ पे एक ये जो हम पहले इसको जूम कर लेते हैं पहली पिक्चर को, तब आपको अच्छे से समझाएंगे दोस्तों, ताकि आपको सही से समझ आए। देखो आप इस पिक्चर को देखिए तो ये जो इसमें क्या हमारा मार्केट डाउन ट्रेंड में है और देखो यहाँ से मार्केट गिरता हुआ आ रहा है और यहाँ से एक पुल बैक दिखा रहा है। अब देखो पुल बैक क्या होता है दोस्तों, ठीक है ना। तो सॉरी दोस्तों थोड़ा मिस्टेक हो गया, मार्केट इसमें क्या है अप ट्रेंड में ही है और यहाँ से इसने दिखा दिखाने की कोशिश की कि मैं एक आ, करेक्शन दिखाता हूँ इस सपोर्ट लाइन तक। तो आप सोचोगे कि मार्केट यहाँ से यहाँ तक आना चाहिए तब मैं अपनी एंट्री लूँगा यहाँ कहीं, बट ज़रूरी नहीं है कि मार्केट ज़रूरी नहीं है कि मार्केट यहाँ तक ही जाए। तो आपको ऐसे सिनारियो में क्या ट्रेड लेनी है, मान लो देखा आपने कि भाई ये वाली एक रेड कैंडल बन गई दोस्तों, तो आप सोचोगे कि मेरे को आप वेट करोगे कि यहाँ तक जाए, बट ऐसा नहीं हो और अगली ट्रेड अगली जो जो कैंडल है वो ग्रीन कैंडल बन जाए और एक बुलिश कैंडल बन जाए, तब आपका जो ट्रेड लेने का सिनारियो वो चेंज हो जाना चाहिए। फिर आपको कैसे करना, जब आपकी ये बियरिश कैंडल है, जब इसका हाई कोई ग्रीन कैंडल ब्रेक कर देती है, जैसे कि यहाँ पे इस वाले पोर्शन पे आप देख लिए, तो आपको ट्रेड लेनी है दोस्तों, यहाँ पे लॉन्ग करना और एसएल आपको इस कैंडल के नीचे कहीं लगाना है। तो कहने का मतलब इस इस पॉइंट पे आपको बताया जा रहा है कि अगर पूरा रिट्रेसमेंट नहीं होता तब आपको कैसे ट्रेड करना है। तो ये एक निशानी है एक बहुत तगड़े अप ट्रेंड की कि यहाँ से मार्केट अप ही जाएगा दोस्तों। वहीं हम एक जो शॉर्टिंग वाला सिनेरियो लेते हैं, मान लो मार्केट हमारा डाउन ट्रेंड में चल रहा है दोस्तों और मार्केट यहाँ से एक ग्रीन सॉरी रेड कैंडल में नीचे जा, फिर आप सोचोगे कि यहाँ से एक पुल बैक दिखाएगा इस अपने मूविंग एवरेज के रेसिस्टेंस की तरफ, पर क्या होता है अगली ग्रीन कैंडल बनती है, ठीक है, तो आप सोचोगे यहाँ तक जाएगा, पर नेक्स्ट ही कैंडल क्या होती है, तुरंत एक रेड कैंडल बन जाती है और वो इसके जो लो है इसको तोड़ देती है। तो आपकी एंट्री नेक्स्ट कैंडल पे हो जानी चाहिए और एसएल हमारा यहाँ हो जाना चाहिए। तो इस, इस वाले सिनारियो में आपको यही बताया जा रहा है दोस्तों। तो आगे हम अपने चार्ट देखते हैं, चार्ट से और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी दोस्तों। आइए आइए हम इसको चार्ट की मदद से समझते हैं। तो ये हमारा शोभा डेवलपर्स का चार्ट है दोस्तों। तो हमने क्या बताया कि अगर मार्केट अपने सपोर्ट तक रिट्रेस नहीं हो रहा तब हमको कैसे ट्रेड लेना है। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा एक अच्छा कंसोलिडेशन था, फिर ये पीवोट रेंज के ऊपर एक ब्रेकआउट देता है। तो देखो इस वाली कैंडल पे एक हल्की सी जो है हमारी रेड कैंडल बनी, देखो आपको यहाँ से दो कैंडल में एक मार्केट पीवोट रेंज को क्रॉस कर चुका है। तो आपको लगेगा यहाँ से एक अच्छी रिट्रेसमेंट आ जाए मूविंग एवरेज तक या हमारी कोई से सपोर्ट जो हमारा पीवोट का जो सपोर्ट है वहाँ तक। बट अगली कैंडल में क्या होता है, एक रेड कैंडल बनती है। तो आप सोचोगे कि भाई मार्केट यहाँ तक आएगा हमारा दोस्तों, तभी पर क्या होता है नेक्स्ट कैंडल ग्रीन बन जाती है और इसके हाई को तोड़ देती है। जैसे ही आपका हाई टूटता है तो आपको यहाँ पे कहीं एंट्री ले देनी है दोस्तों, और मान लो आपको एसएल आपको यहाँ पे लगा देना है दोस्तों। तो अगर फिर अगर आपकी रेड कैंडल बनती है तो फिर आप घबराओगे यहाँ तक जाएगा, पर आपका एसएल इंटैक्ट है। फिर उसके बाद जो माइनर पुल बैक देगी और उसके बाद एक ये एक अच्छी कैंडल बनी है। फिर आपको देखो यहाँ पे एक हल्की सी रेड कैंडल बनी, आप सोचोगे दोबारा रिट्रेस करेगा, बट एक हल्की कैंडल, फिर दूसरी वाली कैंडल इसके हाई को तोड़ देती है, फिर यहाँ पे मार्केट भागना चला जाता है। तो आपको देखो इन चीज़ों का मोरल ऑफ द स्टोरी यही है, आपको क्या वेट करना है कैंडल्स का, कैंडल्स पे पूरी ही ट्रेडिंग टिकी हुई है दोस्तों। चलो हम एक दो चार्ट और देखते हैं। तो अभी क्या वीडियो ऑलरेडी हमारी 20 मिनट ही हो चुकी है, तो अगर मैं जो इसके लास्ट के जो दो सिनारियो बचे उनको भी इसी वीडियो में कवर करूंगा तो लोग क्या है एक्चुअली में बोर हो जाते हैं, जिससे क्या फिर वीडियो बनाने में मज़ा नहीं आता क्योंकि व्यूज़ नहीं आते दोस्तों। तो अभी मैं क्या करूंगा, जो इसका टॉपिक थ्री और टॉपिक फोर है उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा, शायद वो मैं उसको आज ही अपलोड कर दूं या कल अपलोड कर दूं। तो अभी मैं यहाँ पर वीडियो को ख़त्म कर रहा हूँ दोस्तों। आप इस वीडियो को देखो, शायद आपके बहुत सारे डाउट क्लियर होंगे। और नेक्स्ट वीडियो में इसके मैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबे लंबे यहाँ पे इस पर चैप्टर बने हुए हैं, तो हम जो इसका पार्ट थ्री और पार्ट फोर जो इसका एंट्री टैक्टिक्स का जो point number three point number four है, तो उसमें क्या है हम आगे बात करेंगे दोस्तों। चलो मैं वीडियो को खत्म करता हूँ, चलो बाय दोस्तों।